आपको बता दें, भारत में अगर अभी सबसे ज़्यादा चर्चा में चल रहा है तो वो है Ram Mandir के उद्घाटन का। जी हाँ, ऐसे कोई सेलिब्रिटी नहीं बचा होगा जिसे इस Ram Mandir के उद्घाटन के लिए कार्ड नहीं भेजा होगा। आप देख सकते हैं कि कार्ड कितनी सुंदर तरीके से डिज़ाइन किया गया है। पहले उसमें एक राम जी की मूर्ति लगाई गई है, साथ ही साथ मंदिर का जो स्ट्रक्चर है वो भी दिया गया है और आसपास हर तरह के रामायण के श्लोक्स भी लिखे गए हैं, जो कार्ड बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही एक्सपेंसिव लग रहा है। देखने में भी अलग ही एक फीलिंग आ रही है। इस कार्ड से इनविटेशन हर किसी को भेजा गया है, चाहे वो साउथ एक्टर रामचरण हो या फिर बॉलीवुड स्टार। आपको बता दें, सबसे पहले रामायण में जो सीता बनी थी उनको भी इनविटेशन कार्ड भेजा गया है, क्योंकि सबसे पुराना रामायण ही लोगों ने देखा था और लॉकडाउन में एक बार फिर से मोदी जी के कहने पर रामायण को टीवी में चलाया गया था, जिससे लोग काफ़ी इंस्पायर हुए। लोगों के बचपन की यादें भी ताज़ा हो गई। अब बात करते हैं इनविटेशन कार्ड। देख सकते हैं आप, MS dhony हो या फिर क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर, हर किसी को Ram Mandir के उद्घाटन के लिए इनविटेशन कार्ड लगातार भेजे जा रहे हैं। रजनीकांत जी को भी इस इनविटेशन से इनवाइट किया गया। साथ ही हमारे बॉलीवुड के बिग बी जो कि अमिताभ बच्चन को भी इनविटेशन कार्ड से इनवाइट किया गया है। आप देख ही सकते हैं, एक के बाद एक सेलिब्रिटी हो या फिर हमारे जैकी साहब, हर कोई इस कार्ड पाकर बहुत ही खुश नज़र आ रहा है। क्यों ना खुश हो, क्योंकि सभी चाहते हैं इस Ram Mandir के उद्घाटन में हिस्सा बने और हम सभी जानते हैं उस दिन पूरे देश में एक ऐसा माहौल बनाया जाएगा जिससे हर कोई खुश हो जाए। मोदी जी ने ये भी कहा है कि Ram Mandir के उद्घाटन के दिन सभी अपने घर में दिया जलाए और पूजा करें, ताकि राम भगवान जी को मन में शांति मिल सके और साथ में हमारे घर में भी शांति हो।